पिछले वीडियो में हमने एक ऐप बनाई थी जो app Inventor का टेक्स्ट टू स्पीच और स्पीच टू टेक्स्ट का फंक्शन यूज़ करती थी। इस ऐप में, इस वीडियो में हम एक translation का feature ऐड करेंगे। तो translation का feature कैसे काम करेगा कि एक टेक्स्ट इनपुट फील्ड होगी जहाँ यूज़र जो भी टेक्स्ट ट्रांसलेट करना चाहता है वो टाइप करेगा। उसके बाद एक बटन होगा, वो बटन क्लिक करके ऐप जो है वो translation लेकर आएगी और फिर एक और यहाँ पर टेक्स्ट फील्ड होगी जहाँ पे ट्रांसलेटेड टेक्स्ट जो है वो अपीयर होगा। तो ये यूआई बनाने के लिए मैं लेआउट की ड्रॉअर खोलकर तीन हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट्स ला रहा हूँ। तो पहला ये हमारी टेक्स्ट इनपुट फील्ड होगी, तो मैं इस इसकी हाइट कह रहा हूँ 40 पिक्सल्स और विड्थ कह रहा हूँ फिल पेरेंट, पेरेंट मतलब स्क्रीन वन। फिर मैं एक और अरेंजमेंट ला रहा हूँ, इसकी हाइट मैं कह रहा हूँ फिफ्टी पिक्सल्स और विड्थ फिल पेरेंट। और एक और मैं अरेंजमेंट ला रहा हूँ, तो मैं चाहता हूँ कि मुझे पूरा दिख जाए, तो मैं यहाँ फ़ोन के बदले टैबलेट कर रहा हूँ क्योंकि मेरे पास एंड्रॉयड की टैबलेट है। आपको यूआई उसी डिवाइस के लिए करना चाहिए जिस डिवाइस के लिए आप अपनी ऐप बना रहे हैं। तो मैं टैबलेट के लिए डिज़ाइन कर रहा हूँ, तो मैंने टैबलेट साइज़ रखा है यहाँ पर। फिर मैं एक और हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट ला के यहाँ ड्रॉप कर रहा हूँ और मैं इसकी हाइट मैं कह रहा हूँ फिल पेरेंट। तो इसकी हाइट फिल पेरेंट से क्या होगा कि बाकी कंपोनेंट्स के बाद जो भी रिमेनिंग स्पेस होगा वो सारा फिल हो जाएगा और विड्थ जो है उसको मैं कह रहा हूँ अगेन फिल पेरेंट। तो यहाँ पर हम सबसे पहले एक टेक्स्ट इनपुट फील्ड चाहते हैं जहाँ यूज़र जो ट्रांसलेट टेक्स्ट करना चाहता है वो टाइप करेगा। तो उसके लिए मैं यूज़र इंटरफेस की ड्रॉअर खोल के टेक्स्ट बॉक्स का एक कंपोनेंट यहाँ पे ड्रॉप कर रहा हूँ और मैं यहाँ कह रहा हूँ कि इसकी हाइट जो है वो फिल पेरेंट और इसकी विड्थ भी जो है वो फिल पेरेंट। बेस्ट प्रैक्टिस है कि हम इसका जो टाइटल है ये प्रॉपर कर दें, तो हम यहाँ इसको रीनेम कर रहे हैं इस कंपोनेंट को और हम कह रहे हैं कि इनपुट टेक्स्ट फॉर translation और हम यहाँ पर इसकी हिंट में कह रहे हैं कि टाइप टेक्स्ट फॉर translation. यही चीज़ मैं कॉपी कर देता हूँ टेक्स्ट में जो अपीयर होगा यहाँ पर। उसके बाद हम इस हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट में एक बटन चाहते हैं, तो मैं यूज़र इंटरफेस में बटन का कंपोनेंट लाके यहाँ ड्रॉप कर रहा हूँ। ये जो बटन है ये है ट्रांसलेट बटन, तो इसको मैं रीनेम कर रहा हूँ ट्रांसलेट बटन। इसका मैं कलर जो है let's say इस बार कस्टम कलर ट्राई करते हैं।
इस पैलेट को चेंज कर रहे हैं तो हम let's say may be greenish चाहते हैं। तो हमारा ये बटन है, हम चाहते हैं फ़ॉन्ट साइज़ जो है वो थोड़ा बड़ा हो और इसकी जो हाइट है वो हम कह रहे हैं फिल पेरेंट और इसकी जो विड्थ है वो हम कह रहे हैं 200 पिक्सल्स और इसकी शेप हम कह रहे हैं राउंडेड और इसको फिर हम सेंटर अलाइन करना चाहते हैं तो मैं इसके हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट में जाके वहाँ कह रहा हूँ अलाइन सेंटर एंड मैं कह रहा हूँ कि वर्टिकल भी अलाइन सेंटर। फिर फाइनली हम ये जो हमारा हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट है इसमें हम चाहते हैं कि जो भी टेक्स्ट ट्रांसलेट होकर आए वो यहाँ डिस्प्ले हो। तो मैं फिर से यहाँ यूज़र इंटरफेस में टेक्स्ट बॉक्स में जाके इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहा हूँ और मैं यहाँ कह रहा हूँ कि हाइट जो है ये भी फिल पेरेंट और विड्थ जो है ये भी फिल पेरेंट और इसको मैं रीनेम कर रहा हूँ ट्रांसलेटेड टेक्स्ट बॉक्स। हिंट पे मैं कह रहा हूँ ट्रांसलेटेड टेक्स्ट अपीयर्स हियर और इसका भी फॉन्ट साइज़ थोड़ा बढ़ा देते हैं तो मे बी ट्वेंटी। तो ये हमारा यूआई है। अब यूआई के अलावा हमारे को एक और कंपोनेंट यहाँ डालना है जो कि एक्चुअली ट्रांसलेट करेगा। तो उसके लिए हम मीडिया में जाके ये जो यांडेक्स ट्रांसलेट का कंपोनेंट है उसको यहाँ ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहे हैं। तो ये हमारे यूआई में नहीं आता क्योंकि ये जो है ये भी एक नॉन विजिबल कंपोनेंट है। तो अब हमारे ये जो यूआई था ये कंप्लीट हो गया है। तो इसको हम प्रोग्राम करने के लिए ब्लॉक्स में जा रहे हैं। ये जो एग्जिस्टिंग ब्लॉक्स हैं ये हमारी टेक्स्ट टू स्पीच और स्पीच टू टेक्स्ट के प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स थे। तो अब मैं सबसे पहले जा रहा हूँ, जो बटन है हमने ट्रांसलेट बटन जो वहाँ यूआई में डाला है, हम कह रहे हैं कि when this button is clicked do what. तो मैं यांडेक्स ट्रांसलेट में जाके यांडेक्स का फंक्शन कॉल कर रहा हूँ और अगर मैं यहाँ हवर करता हूँ तो मुझे यहाँ इसका जो एक्सप्लेनेशन है वो मिलता है। तो बेसिकली ये क्या बात समझा रहा है कि जो भी हमारे को ट्रांसलेट करना है हमारे को यहाँ इनपुट लैंग्वेज और आउटपुट लैंग्वेज जो है वो डिफाइन करनी है। तो इसके लिए मैं टेक्स्ट में जाके एक एम्प्टी स्ट्रिंग ला रहा हूँ। और यांडेक्स कैसे काम करता है कि अगर हमें English to Hindi चाहिए तो हम कह रहे हैं E N to H I. अगर हिंदी के बदले इटालियन चाहिए होती तो हम कहते हैं E N hyphen I T. फिर हमारे को टेक्स्ट ट्रांसलेट कराना क्या है, हम कह रहे हैं कि जो भी हमारी फील्ड जो हमने वहाँ पर एक इनपुट फील्ड बनाई थी उसमें जो भी यूज़र टेक्स्ट डालेगा उसको ट्रांसलेट करना है। तो हम हम यहाँ पर ये जो हमने फील्ड बनाई थी इनपुट टेक्स्ट फॉर translation, इसको सिलेक्ट कर रहे हैं। App Inventor में ये जो हमें लाइट ग्रीन और डार्क ग्रीन मिलते हैं, ये गेटर्स एंड सेटर्स कहलाते हैं। तो गेटर मतलब वो फंक्शंस जो कुछ लेकर आते हैं एंड सेटर्स मतलब जो उनको डिफाइन करते हैं करना क्या है। तो हम एक यहाँ पर सेटर फंक्शन ढूंढ रहे हैं जो कि कहे कि उस, ये जो हमारी टेक्स्ट फील्ड है यहाँ पे जो भी टेक्स्ट है उसके लिए, तो हमारा ये फंक्शन है कि इनपुट कौन सा टेक्स्ट ट्रांसलेट करना जो कि इनपुट टेक्स्ट फॉर translation वाली जो टेक्स्ट फील्ड है उसमें जो भी टेक्स्ट है उसको ट्रांसलेट करना। अब हमें कहना है कि जो ट्रांसलेट होके आएगा वो कहाँ डिस्प्ले होगा। तो इसके लिए हम यांडेक्स में जा रहे हैं और हम ये प्रोग्रामिंग ब्लॉक लेकर आ रहे हैं कि when Yandex translate जो है वो ट्रांसलेट कर दे, डॉट गॉट translation हो गया है। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर हम फिर जा रहे हैं ट्रांसलेटेड टेक्स्ट बॉक्स पर। यहाँ पर हम एक सेटर फंक्शन ढूंढ रहे हैं कि इस फील्ड में क्या हम टेक्स्ट सेटअप करना चाहते हैं। Set translated text box text to हम ये यहाँ पे डाल रहे हैं और हम क्या टेक्स्ट डिस्प्ले करना चाहते हैं जो हमें गॉट translation के बाद मिला है। तो अगर हम यहाँ translation पे अपना माउस हवर करेंगे तो हमारे को ये गेट translation मिलता है। तो हमारा ये प्रोग्राम है कि जो भी यूज़र टेक्स्ट इनपुट फील्ड में टेक्स्ट एंटर करेगा, हम यांडेक्स को यूज़ करते हुए उसका English to Hindi translation करेंगे और जो हमें translation मिलेगा उसको हम जो हमारी नेक्स्ट टेक्स्ट फील्ड है वहाँ पर डिस्प्ले करेंगे। तो अब हम इसे टेस्ट करके देख सकते हैं। टेस्ट करने के लिए मैं कनेक्ट में जाके ए आई कंपेनियन ऑन कर रहा हूँ और मैं अपने एंड्रॉयड टैबलेट पर जो हमने M I M I T A I two companion app download करी थी उसको लॉन्च कर रहा हूँ और यहाँ जो कोड है मैं इसको स्कैन कर रहा हूँ। तो स्कैन क्यू आर कोड दबा के तो अब ये सिंक हो रहा है और हमें अब रियल टाइम जो है वो अपने डिवाइस में हमारी जो ऐप हम डिज़ाइन कर रहे हैं ये अब हमें रियल टाइम दिख रही है। तो यहाँ पर हम translation वाला feature टेस्ट करना चाहते हैं, तो मैं यहाँ जाके कह रहा हूँ let's say कोई मैं वर्ड डाल देता हूँ जैसे साइकोलॉजी, तो मुझे यहाँ पर मिल गया मनोविज्ञान। अगर मैं कह देता हूँ सोशियोलॉजी, फिर मैं ये बटन दबा रहा हूँ तो मुझे मिल गया समाजशास्त्र। मैं कह रहा हूँ सिविक्स, तो नागरिक शास्त्र। तो यांडेक्स जो है वो सिंगल वर्ड्स को बहुत अच्छा ट्रांसलेट कर लेता है और शॉर्ट सेंटेंस को भी ठीक ठाक ट्रांसलेट कर लेता है, पर हिंदी की ग्रामर हमेशा ठीक नहीं होती। नेक्स्ट स्टेप पे हम यूआई थोड़ा सा इम्प्रूव करके इस प्रोग्राम को as a APK file save करके अपने एंड्रॉयड डिवाइस में ट्रांसफ़र करना सीखते हैं।
तो मैं वापस डिज़ाइनर में जा रहा हूँ और यहाँ पर टाइटल डालने के लिए हम जो हमारा टॉप अरेंजमेंट था, हम यहाँ पर इसकी थोड़ी सी हाइट बढ़ा रहे हैं। हम कह रहे हैं 75 पिक्सल्स और हम कह रहे हैं विड्थ फिल पेरेंट और उसके बाद हम यूज़र इंटरफेस में जाकर एक टेक्स्ट बॉक्स यहाँ ड्रॉप कर रहे हैं एज अ वर्टिकल अरेंजमेंट। हम इस टेक्स्ट बॉक्स की प्रॉपर्टीज़ कह रहे हैं कि पहले हम इसको रीनेम कर रहे हैं तो हम इसको कह रहे हैं टाइटल, फिर हम कह रहे हैं कि इसकी जो हाइट है वो फिल पेरेंट और इसकी जो विड्थ है वो भी फिल पेरेंट। और अब हम यहाँ पे जो टेक्स्ट टाइप कर रहे हैं, हम अपनी ऐप का जो भी टाइटल देना चाहते हैं, तो मैं कह रहा हूँ फ़न विद स्पीच और हम इसका साइज़ कर रहे हैं लेट्स से 45। इसका हम फॉन्ट टाइप फेस चेंज करके कह रहे हैं सेरिफ, ताकि वो थोड़ा सा डिफरेंट नज़र आए बाकी फॉन्ट से। और हम इसको कह रहे हैं कि टेक्स्ट का अलाइनमेंट हो सेंटर, फॉन्ट बोल्ड, और मे बी हम यहाँ कह सकते हैं बैकग्राउंड कलर ब्लैक, और उसके बाद हम जो टेक्स्ट का कलर है वो हम कह सकते हैं वाइट। और उसके बाद मैं लेआउट से एक और हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट यहाँ डाल रहा हूँ ताकि थोड़ा सा हमें गैप मिल जाए, और इसकी मैं हाइट कह रहा हूँ 20 पिक्सल्स। तो हम इसको रियल टाइम अपने एंड्रॉयड डिवाइस में देख सकते हैं। तो ये जो ऐप है ये मेरी एंड्रॉयड टैबलेट में इस किस्म का इसका यूआई नज़र आ रहा है, जो कि मुझे ठीक ठाक लग रहा है। तो अब हम क्या चाहते हैं कि इसकी जो आइकॉन हो वो जो डिफ़ॉल्ट यहाँ पर आइकॉन बनकर आती है app Inventor में, अगर अपनी आइकॉन ना डालो, ये ना हो, हम अपनी खुद आइकॉन डिज़ाइन करके इसमें डालें। तो इसके लिए हमारे को स्क्रीन वन में जाके यहाँ जो आइकॉन लिखा है, जहाँ यहाँ नन लिखा हुआ है, इसमें हमारे को एक फ़ाइल अपलोड करनी है। आइकॉन बनाने के लिए आपके पास अगर कोई ग्राफिक डिज़ाइन सॉफ्टवेयर है तो उसको यूज़ कर सकते हैं, या ऑनलाइन भी कई सारी वेबसाइट्स हैं। जैसे मैं अभी ये easy app icon dot com website में हूँ, तो हम यहाँ से आइकॉन डिज़ाइन कर सकते हैं। तो मैं अभी पहले पिक्साबे डॉट कॉम में जा रहा हूँ, जहाँ पर रॉयल्टी फ्री इमेजेस हमें मिलती हैं, और मैं यहाँ जाके हमारी जो ऐप है वो स्पीच से रिलेटेड है, तो मैं स्पीच वर्ड से रिलेटेड इमेजेस को सर्च कर रहा हूँ, और यहाँ पर जो भी आपको इमेज अच्छी लगे आप उसको आइकॉन की तरह यूज़ कर सकते हो। तो मुझे फॉर एग्जांपल ये अच्छी लग रही है, तो मैं यहाँ पर इसको डाउनलोड कर रहा हूँ, और उसके बाद मैं वापस इजी ऐप आइकॉन की वेबसाइट पे जाके यहाँ पे जो फोरग्राउंड में चूज़ फाइल है, ये जो हमने फ़ाइल डाउनलोड करी थी उसको मैं यहाँ पर डाल रहा हूँ।
तो ये हमारे को यहाँ पे दिखा रहा है कि ये आइकॉन जो है लेगेसी आइकॉन ऐसी नज़र आएगी, राउंडेड आइकॉन ऐसी नज़र आएगी। तो हम इसको एडजस्ट कर सकते हैं, आप जैसा भी चाहो कि अगर आप चाहो कि बैकग्राउंड में कोई कलर आए तो वो यहाँ पर आएगा और आप यहाँ जाके उस कलर को भी चेंज कर सकते हो। मेरे को लगता है कि वो पूरी आइकॉन ही फिल हो जानी चाहिए, तो मैं उसको, उसकी पैडिंग कम कर रहा हूँ। तो ये केवल दिखाने के लिए ये ठीक ठाक आइकॉन लग रही है, तो मैं इसको डाउनलोड कर रहा हूँ इस फाइल को। तो ये एज अ जिप फाइल जो है ये डाउनलोड हो गई है और मैं इस जिप फाइल को अनजिप कर रहा हूँ। तो हमारे पास यहाँ पर एंड्रॉयड के लिए ये सब ऑप्शंस अवेलेबल हैं। तो मैं वापस अब M I T app inventor में जा रहा हूँ और यहाँ पर या तो मीडिया में जाके फ़ाइल अपलोड कर सकते हैं या फिर हम आइकॉन पे ही जाके यहाँ से भी फ़ाइल अपलोड कर सकते हैं। तो हम चूज़ फाइल करके जो हमने अभी बनाई इस इमेज को अपलोड कर रहे हैं। तो ये हमारी अब सेव हो गई है आइकॉन की जो इमेज है as a PNG file. जो हम डिज़ाइन कर रहे हैं वो अभी तक हम देख रहे थे app Inventor की ऐप में। अब जो हमने ऐप बनाई है हम उस ऐप को ही ट्रांसफ़र करना चाहते हैं as a A P K file. तो उसके लिए हम यहाँ बिल्ड में जाके, मैंने पिछले वीडियो में ये सब ऑप्शन समझाई थी, मैं अभी कह रहा हूँ प्रोवाइड क्यू आर कोड। तो अब हमारी जो ऐप है वो कंपाइल हो रही है। तो ये कंपाइलेशन जो है ये थोड़ा सा टाइम लेती है। अब हमारी ऐप जो है वो as a A P K file package हो गई है और हमारे को ये एक लिंक मिला है और इसी लिंक का ये क्यू आर कोड है। तो ये ब्राउज़र में ये लिंक टाइप करके या फ़ोन पर ये क्यू आर कोड स्कैन करके हम इस ऐप को अपने एंड्रॉयड डिवाइस में इंस्टॉल कर सकते हैं। ये जो लिंक और क्यू आर कोड है ये दो घंटे के लिए वैलिड है। तो अगर आप अपने किसी फ्रेंड्स को भेजना चाहते हो तो उनको दो घंटे के अंदर इंस्टॉल करनी पड़ेगी। ये जो क्यू आर कोड है इसको मैं स्कैन कर रहा हूँ अपनी एंड्रॉयड टैबलेट पर। लिंक को कॉपी करके मैं ब्राउज़र ओपन कर रहा हूँ। तो हमने वहाँ पर आ, नाम जो था वो नहीं चेंज किया था, इसलिए ये स्पीच ए पी के पहले जो हमने ऐप बनाई थी उसमें भी आया था, पर मैं कह रहा हूँ डाउनलोड अगेन। तो ये जो फाइल है ये डाउनलोड हो गई है। अब मैं कह रहा हूँ ओपन, और मेरे को ये एरर मैसेज मिल रहा है कि इंस्टॉल is block because security में हमने जो एक सेटिंग्स है उसको चेंज करना है। तो हम सेटिंग्स में जाके सिक्योरिटी में जाकर यहाँ पर ये जो ऑप्शन है install from allow installation of apps from unknown sources, हम इसको ऑन कर रहे हैं। तो फिर मैं फाइल मैनेजर में जाके जो ये स्पीच टू ए पी के है मैं इसको रीनेम कर रहा हूँ ट्रांसलेट डॉट ए पी के, ताकि हमारी पहली ऐप से क्लैश ना हो।
और फिर मैं इसे इंस्टॉल कर रहा हूँ। ये हमें ब्लॉक बाय प्ले प्रोटेक्ट का मैसेज मिल रहा है, पर मैं कह रहा हूँ इंस्टॉल एनीवे, क्योंकि ये ऐप हमने बनाई है इसलिए इसमें कोई सिक्योरिटी प्रॉब्लम नहीं है। तो ये हमारी ऐप इंस्टॉल हो गई है। तो हम टेस्ट करके देखते हैं।
Click here for instructions. Click here for instructions.
तो टेक्स्ट टू स्पीच जो है वो ठीक चल रहा है। India is a large country, speech to text भी ठीक चल रहा है। फिर हम translation का feature ट्राई कर लेते हैं। तो हमने लिखा कि India is a large country और हमारे को उसका translation मिल गया कि भारत एक बड़ा देश है। अब होम में जाकर अपनी ये ऐप देख रहे हैं फन विद स्पीच, तो हमारे को यहाँ पर जो हमने आइकॉन क्रिएट करी थी वो मिल गई। तो I hope इस ट्यूटोरियल से आपको समझ में आया कि आप app Inventor का language translation feature कैसे यूज़ कर सकते हो और कैसे उसका यूआई इम्प्रूव कर सकते हो, और आपने जो ऐप बनाई है उसका फिर आप आइकॉन भी खुद डिज़ाइन करके यूज़ कर सकते हो।